चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग कुछ कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर लें जो कि निर्देशांक ज्यामिति पे आधारित हैं और ये सारे ही कॉन्सेप्ट्स परीक्षा के दृष्टिकोण से और इस विषय को बहुत अच्छे से समझने के लिए भी काफ़ी ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले हमने निर्देशांक ज्यामिति में देखा कि अगर हमारे पास दो बिंदु दिए गए हैं जिनकी स्थिति निर्धारित करने के लिए हमें निर्देशांक दिए हैं तो हमारे पास उनके बीच में दूरी हम कैसे निकालेंगे। तो मान लेते हैं कि हमारे पास दो बिंदु P और Q हैं और जिनके निर्देशांक x1 y1 है और x2 y2 है। यहाँ हमें पता है कि x निर्देशांक जो है वो x1 है x2 है दोनों बिंदुओं का, और y निर्देशांक जो कि कोटि है वो y1 और y2 है दोनों बिंदुओं का। अब अगर हम इन बिंदुओं को एक बार दिखा लें कि वो प्लेन पे हमें कैसी दिखेंगी, तो वो कुछ इस प्रकार की होंगी। और यहाँ मैंने x अक्ष और y अक्ष के साथ में ये दो बिंदुएँ दिखा दी और इसके बीच की दूरी हमें यहाँ पे ज्ञात करनी है। तो आइए ऐसा करते हैं कि पहले इन दोनों बिंदुओं से दोनों अक्ष पे लंब बना ले। तो अगर हम लंब बनाएँगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे x अक्ष के लिए जो इन दोनों ही बिंदुओं के भुज हैं वो आ जाएँगे और y अक्ष अक्ष के लिए जो इन दोनों बिंदुओं की कोटि है वो आ जाएगा। और अब आप अगर यहाँ पे ध्यान दें तो मुझे जो दूरी निकालनी है वो है P और Q के बीच की, जो कि है यहाँ पे D। और वो दूरी मैं निकाल सकती हूँ इस समकोण त्रिभुज की दूरियों को देखकर। मतलब इस समकोण भुज की अगर हम भुजाओं का मान ज्ञात कर लें जो कि QT और PT है, तो पाइथागोरस थ्योरम की मदद से हम इसकी कर्ण की भुजा जो, जो कर्ण भुजा है उसका भी मान ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि इसकी जो लंब और आधार भुजा है उसका मान कितना होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो ये बिंदु है Q और जो ये बिंदु है T, ये दोनों ही एक वर्टिकल लाइन पे हैं, या फिर हम ये कह लें कि ये एक ऊर्ध्वाधर रेखा पे हैं और इसलिए इनके बीच की जो दूरी है वो सिर्फ और सिर्फ कोटि निर्देशांक के अंतर के बराबर हो जाएगी।
और उसी प्रकार आप अगर देखें तो बिंदु P और T जो है वो एक ही क्षैतिज स्तर पर है, इसलिए उनके बीच की दूरी जो है वो सिर्फ़ उनके जो भुज निर्देशांक हैं उनके अंतर के बराबर हो जाएगी। और अब हम ये देख सकते हैं कि हमारे पास एक समकोण बन रहा है पी क्यू टी और इस समकोण का जो कर्ण है वो है डी। तो अगर हम उसका वर्ग ले लेंगे तो ये बाकी दोनों जो हमारे पास भुजाएँ हैं x2 two minus x one इस भुजा के मान के वर्ग और दूसरी भुजा y2 two minus Y one के वर्ग के योगफल के बराबर हो जाएगा। और अगर मैं सिर्फ़ दूरी निकालना चाह रही हूँ तो मुझे वर्गमूल लेना पड़ेगा जो कि मेरे पास आ जाएगा x2 two minus x one square और y2 two minus y one square का वर्गमूल। तो ये जो सूत्र है, इसको हम दूरी सूत्र कहते हैं, जो हमें निर्देशांक के रूप में यहाँ पे मिल गया। इसके बाद जो हमने सूत्र पढ़ा, उसे हम कहते हैं विभाजन सूत्र। तो जैसा कि नाम हमें बता रहा है विभाजन सूत्र, ये सूत्र हमें ये ज्ञात करने में मदद करता है कि अगर हमारे पास कोई एक रेखा है जो कि दो बिंदुओं को जोड़ रही है तो जैसे कि यहाँ पे जो दो बिंदु हैं ए और बी, उनको जोड़ने वाली रेखा ए बी है, और इस पे हमारे पास कोई एक बिंदु है जो कि इस रेखा को विभाजित करता है एक अनुपात में m और n के। तो इस बिंदु के जो हमारे पास निर्देशांक हैं वो क्या होंगे, ये हमें विभाजन सूत्र से पता चल जाता है। तो एक बार मैं फिर से बता दूँ, हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, हम यहाँ पे देख रहे हैं इस बिंदु के निर्देशांक जो कि इस रेखा को एक m is to N के अनुपात में बांट रही है, और हमारे पास ये किसके बराबर आ जाता है। और मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि इस सूत्र के अनुसार जो भी हमारे पास ये बिंदु P है, इसके जो निर्देशांक हैं वो आ जाते हैं m x two plus n x one, और इसे हम भाग दे देंगे m और n के योगफल से, और y निर्देशांक के लिए m y two plus n x one, और फिर हम इसे भाग दे देंगे m प्लस एन से। तो आपको ध्यान रखना है कि जो ये वाला भाग है ये गुणन हो रहा है इससे, और ये वाला जो भाग है वो गुणन हो रहा है इससे, और फिर हम योगफल लेकर के भाग दे रहे हैं m प्लस एन से। ये दोनों निर्देशांक के लिए हम यही कर रहे हैं, चाहे आप भुज की बात करें चाहे आप कोटि की बात करें। इसके बाद में कई बार प्रश्न में आपसे ये पूछ लिया जाता है कि ये अनुपात क्या है, और वो आपको उन प्रश्नों में इन बिंदुओं के निर्देशांक दे देते हैं।
तो कई बार हमारे लिए ये ज़्यादा अच्छा होता है कि हम इस अनुपात को m और n ना लेकर के k और 1 ले लें। तो इससे हमें क्या फ़ायदा हुआ कि यहाँ पे हमारे पास दो चरपद थे और अब हमारे पास एक ही चरपद है। और अंतर क्या आएगा कि यहाँ पे m और n जो है दोनों ही हमारे पास पूर्ण संख्याएँ आ जाती और यहाँ पे आपके पास k जो है वो एक परिमेय संख्या के रूप में आ जाएगा। तो ज़्यादा कुछ भी अंतर नहीं है और हमारे पास जो गणना है वो काफ़ी कम हो जाएगी। और अगर मैं ये कहूँ कि अब मेरे पास अनुपात k is to one है तो आप कह सकते हैं कि हमारे पास जो ये बिंदु P है, जो कि इस रेखा को k is to one के अनुपात में बांट रही है, उसके निर्देशांक हो जाएँगे। फिर से हम यही करेंगे k x to और वन एक्स वन और k प्लस वन से इसका भाग, इसी प्रकार k y two plus y one और k प्लस वन से इसका भाग। तो इस प्रकार हमें विभाजन सूत्र से इस बिंदु के निर्देशांक मिल गए, जो कि किसी रेखा को एक दिए गए अनुपात में बांटती है। यहाँ पे अनुपात हमने m is to n लेकर निर्देशांक बता दिए, k is to one लेकर के भी निर्देशांक बता दिए। एक और यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी सूत्र है, वो आ जाता है कि अगर आपके पास कोई एक बिंदु कहा गया है जो कि मध्य बिंदु है तो अगर मैं ये कहूँ कि मध्य बिंदु है तो ये जो आपके पास अनुपात है वो बराबर हो जाएगा। और उस स्थिति में अगर हम किसकी बात कर रहे हैं, मध्य बिंदु की बात कर रहे हैं तो हमारे पास मध्य बिंदु के निर्देशांक आ जाते हैं। दोनों ही निर्देशांकों का योगफल मतलब अगर हम x निर्देशांक की बात कर रहे हैं तो दोनों दिए गए बिंदुओं के भुज का योगफल करके आप भाग दे दें दो से, और अगर आप कोटि की बात कर रहे हैं तो दोनों के कोटि निर्देशांक का योगफल करके भाग देते हैं दो से तो ये आपके पास मध्य बिंदु के निर्देशांक आ जाएँगे। तो इस निर्देशांक ज्यामिति के जो मेन टॉपिक्स थे वो यही थे, और चलिए अब हम इसके ऊपर कुछ प्रश्नों का हल करने का प्रयास करें। पहला प्रश्न हमें दिया गया है, उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं चार कॉमा माइनस तीन और आठ कॉमा पांच को जोड़ने वाली रेखाखंड को आंतरिक रूप से थ्री इज टू वन के अनुपात में विभाजित करती है या विभाजित करता है। तो हमारे पास एक इस तरीके की रेखा दी गई है और इस रेखा में जो हमारे पास दो बिंदु हैं उनके एक बार हम लिख लेते हैं कि क्या-क्या हमको निर्देशांक दिए गए। तो पहले बिंदु का निर्देशांक है चार कॉमा माइनस तीन और दूसरे बिंदु का निर्देशांक है आठ कॉमा पाँच। और इसके बाद कहा गया है कि यहाँ पे हमारे पास कोई एक बिंदु है जो कि इस रेखा को तीन इस टू वन के अनुपात में बांटती है। तो मान लेते हैं कि वो जो बिंदु है वो P है और उसके निर्देशांक x और y है।
और यहाँ पे जो अनुपात है उसको मैं लिख लेती हूँ। तो जैसा कि हमें पता है कि विभाजन सूत्र के अनुसार जो हमारे पास ये बिंदु P है, इसके निर्देशांक x, y क्या हो जाते हैं? तो सबसे पहले आइए हम यहाँ पे सूत्र लिख लेते हैं। तो अगर हम x निर्देशांक की बात करें तो हमारे पास आता है m x two plus n x one बटे m प्लस एन और y निर्देशांक आ जाता है m y two plus n y one बटे m प्लस एन। तो चलिए आइए यहाँ पे मान रख देते हैं। तो m क्या होगा? पहला अनुपात का जो पद है वो तीन हो गया, x2 तो तीन को हमें किससे गुणनफल करना है? दूर वाले उससे जो हमें यहाँ पे मिलेगा वज्र गुणन आपको एक तरीके से करना है यहाँ पे। तो तीन का गुणन आपने आठ से किया, एक का गुणन आप किससे करेंगे? चार से, और फिर आप इसको भाग किससे देंगे? एक और तीन के योगफल से, जो कि हो गया चार। अब आ जाते हैं हम इसके कोटि निर्देशांक पे, और वो हो जाएगा तीन का गुणनफल पांच से, एक का गुणनफल माइनस तीन से, और भाग दे देते हैं हम चार से। तो आइए अब यहाँ पे लिख लेते हैं चौबीस और चार अट्ठाईस बटे चार, पंद्रह में से तीन गया बचा बारह बटे चार, तो ये हमारे पास आ जाएगा सात और तीन। तो इस बिंदु के निर्देशांक हमारे पास क्या आ गए? सात कॉमा तीन। तो इस तरह से हमने विभाजन सूत्र का प्रयोग करके इस प्रश्न का हल कर लिया। अगला प्रश्न हमारे पास है, x और y का एक संबंध ज्ञात कीजिए जिससे हमारे बिंदु x, y बिंदुओं सेवन वन और थ्री फाइव से समदूरस्थ है। मतलब हमसे ये कहा गया है कि हमारे पास एक कोई बिंदु है जो कि है एक्स वाई, तो इस बिंदु के निर्देशांक हैं एक्स कॉमा वाई, और इस बिंदु के निर्देशांक के बीच में हमें संबंध ज्ञात करना है। यदि ये बताया गया है कि इसकी दूरी सात कॉमा एक और इसकी दूरी तीन कॉमा पांच इन दोनों बिंदुओं से बिल्कुल समान है, तो अगर हम इस दूरी को d मान लें तो ये दूरी भी d है। तो चलिए आइए यहाँ पे हम दूरी सूत्र का प्रयोग करते हैं और इस पॉइंट को हम P मान लेते हैं, इस बिंदु को A मान लेते हैं और इस बिंदु को B मान लेते हैं। तो सबसे पहले आइए हम निकालते हैं AP की दूरी। तो AP की दूरी निकालने के लिए हम सूत्र का प्रयोग करेंगे और आइए एक बार हम सूत्र यहाँ पे लिख लें। तो D का मान क्या होता था? दोनों जो निर्देशांक हैं उनके आप भुज निर्देशांकों के बीच का अंतर लेकर वर्ग ले लीजिए। दोनों के कोटि निर्देशांकों के जो अंतर है उसका वर्ग ले लीजिए और फिर आपको जो भी योगफल मिले उसका आप वर्गमूल ले लीजिए। तो यहाँ पे दोनों के अगर हम बात करें कि भुज निर्देशांक क्या हैं तो वो हो जाएँगे सेवन और x, तो इनका अंतर और वर्ग। और अगर हम इनके कोटि निर्देशांक की बात करें तो वन माइनस वाई और इसका भी फिर हम वर्ग लेकर के फिर पूरे का वर्गमूल लेंगे। और अब हम बात कर लेते हैं दूसरी तरफ़ जो कि हमें मिल रहा है बीपी और ये भी वर्गमूल किसका हो जाएगा? थ्री माइनस एक्स का पूर्ण वर्ग और फाइव माइनस वाई का पूर्ण वर्ग और फिर इसका योगफल। और प्रश्न के अनुसार ये दिया गया है कि एपी और बीपी की जो लंबाई है वो बराबर है, या फिर हम कह लें कि इस बिंदु से इन दोनों ही जो बिंदुओं हैं उनकी रेखा जो है वो समान दूरी की है या फिर समान लंबाई की है। तो इसलिए हमारे पास आ गया कि सेवन माइनस एक्स का होल स्क्वायर और वन माइनस वाई का होल स्क्वायर का रूट बराबर हो जाएगा रूट तीन माइनस एक्स का whole square plus five minus y का होल स्क्वायर। अब क्योंकि दो चीजों का वर्गमूल बराबर है, इसका मतलब कि वो स्वयं भी बराबर होंगी, या फिर आप कह लें कि इस समीकरण में अगर हम दोनों तरफ़ वर्ग ले लें तो हमें क्या मिलेगा, सेवन माइनस एक्स का पूर्ण वर्ग, वन माइनस वाई का पूर्ण वर्ग और यहाँ पे योगफल है, और दूसरी तरफ़ थ्री माइनस एक्स का पूर्ण वर्ग और फाइव माइनस वाई का पूर्ण वर्ग और फिर इसका योगफल है। और चलिए आइए इसको हल करने के लिए हम यहाँ पे एक सर्वसमिका का प्रयोग करते हैं, जिसमें हमारे पास अगर दो पदों का अंतर लेकर के हम उसका वर्ग लेते हैं तो हमारे पास आता है a square plus b square minus two a b. तो चलिए आइए यहाँ पे हम इसको हल करें तो उनचास ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स, ये आ जाएगा एक y square minus two y, ये आ जाएगा nine plus x square minus six x और ये हमारे पास आ जाएगा पच्चीस plus y square minus ten y. तो अब अगर हम देखें तो दाईं तरफ और बाईं तरफ अगर हम एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर को घटा दें तो ये खत्म हो जाएगा। फिर इसी तरह से अगर हम दाईं तरफ और बाईं तरफ वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर को घटा दें तो ये दोनों पद भी खत्म हो जाएँगे। और अब देखिए आपके पास क्या बचेगा, तो उनचास और एक हमारे पास हो गया पचास, फिर ये माइनस चौदह एक्स यहाँ पे बचा, माइनस टू वाई यहाँ पे बचा, दूसरी तरफ नाइन और ट्वेंटी फाइव है जो कि चौंतीस हो जाएगा और माइनस सिक्स एक्स और माइनस टेन वाई बचा। आइए इसको थोड़ा और अच्छे से हल करने का प्रयास करें। तो दोनों तरफ अगर हम चौंतीस को घटा दें तो पचास में से चौंतीस जाके हमारे पास सोलह बचा, अगर हम दोनों तरफ़ चौदह एक्स ऐड कर दें तो यहाँ का चौदह एक्स तो खत्म हो जाएगा, दूसरी तरफ़ चौदह एक्स माइनस छह एक्स हमारे पास आठ एक्स बचेगा। और इसी प्रकार अगर हम दोनों तरफ़ टू वाई ऐड कर दें तो minus ten y plus two y minus eight y हो जाएगा। और क्योंकि हम देख पा रहे हैं कि सारे ही पदों में उभयनिष्ठ आठ है तो अगर हम पूरे ही समीकरण को आठ से भाग दे दें तो दो बराबर एक्स माइनस वाई आएगा और इसको हम एक्स माइनस वाई बराबर दो भी लिख सकते हैं। और यही हमारा उत्तर है, क्योंकि हमसे प्रश्न में सिर्फ़ ये कहा गया था कि हमें x और y के बीच में एक संबंध ज्ञात करना है, जो कि हमारी इस दी गई शर्त को सार्थक करे और हमने वो यहाँ पे ज्ञात कर लिया। मुझे आशा है मैंने यहाँ पे आपको जो भी प्रश्नों के हल और जो भी कॉन्सेप्ट बताए आपको अच्छे से समझ आए होंगे।